हेलो नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ जीटीयू का mock test का जो नया सर्कुलर आया है वो mock test क्या है। बहुत सारे पेरेंट्स, बहुत सारे स्टूडेंट्स का मुझे मैसेज आया, कॉल आया कि सर ये mock test क्या है। उन्होंने बहुत सारे क्वेश्चन पूछे कि what is mock test, वो mock test की एग्जाम की पैटर्न कैसे रहेगी, एग्जाम के मार्क्स कितने रहेंगे, और दूसरी बात ये जो मार्क्स हो गए एग्जाम के वो फाइनल एग्जाम में कंसीडर, फाइनल रिजल्ट में कंसीडर हो गए या नहीं हो गए, हमें स्टूडेंट अकाउंट कैसे बनाना है। स्टूडेंट अकाउंट बनाने के वक्त हमें बहुत सारी एरर आ रही है, वो एरर का क्या करें, वो एरर कैसे सॉल्व करनी है, हमें एग्जाम के लिए registration कैसे करना है, हमारे registration की लास्ट डेट कौन सी है, ये सारे क्वेश्चन के जो आपके डाउट है, जो आपके प्रॉब्लम्स है, वो मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ। इसके लिए आपको मेरा ये वीडियो जो है वो आपको पूरा देखना रहेगा। दूसरी बात स्टूडेंट, आपके जो सोशल मीडिया जो यूनिवर्सिटी है उसमें आपको जो इंस्टाग्राम है, व्हाट्सएप है, फेसबुक में जो भी मैसेज आ रहे हैं regarding your exam, regarding your result, उसको आपको कंसीडर नहीं करना है। बहुत सारे स्टूडेंट का मुझे मैसेज आया कि सर हमें पेपर में आया था, हमें मैसेज आया था कि जीटीयू के सारे स्टूडेंट्स को पास कर दिए जाएंगे, जीटीयू को मास जीटीयू के सारे स्टूडेंट को मास प्रमोशन देने वाला है। मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, ऐसा कोई भी सर्कुलर अभी तक जीटीयू ने जारी नहीं किया है, तो कृपया करके ऐसे जो फॉरवर्डेड मैसेज है उस पर आप ट्रस्ट मत कीजिए, फॉलो मत कीजिए। हमारे जो जीटीयू के वाइस चांसलर जो नवीन सेठ सर है, उन्होंने स्टूडेंट के लिए एक वीडियो मैसेज जारी किया है, उसको भी आपको एक बार देख लीजिए, उसको भी आपको सारी बात समझ में आ जाएगी। ये वीडियो की जो लिंक है वो मैं आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहां जाके आप वीडियो देख सकते हैं। दूसरी बात, जो सर्कुलर आठ पाँच दो हजार बीस को जीटीयू ने जारी किया है, ये सर्कुलर अभी जीटीयू ने सिर्फ डिग्री इंजीनियरिंग और फार्मेसी सेकंड, फोर्थ और सिक्स सेमेस्टर के लिए ही जारी किया हुआ है। और इसमें क्या कुछ बातें की हुई है, ये सारी इंफॉर्मेशन मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे जीटीयू की जो mock test होगी वो mock test एमसीक्यू के बेस होगी, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यानी आपके जो आंसर जो है वो कौन सी हो गए, मल्टीपल चॉइस। आपको चार ऑप्शन दिए होंगे, उस ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन आपको क्लिक करना और सबमिट करना है। दूसरी बात, डिप्लोमा के लिए डिप्लोमा के लिए जो नया सर्कुलर आएगा सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर के लिए डिप्लोमा का नया सर्कुलर जीटीयू नेक्स्ट वीक में यानी जारी करेगा। तो जब ये नेक्स्ट वीक में जीटीयू डिप्लोमा के लिए सर्कुलर जारी करेगा तो उसके लिए भी मैं एक नया वीडियो आपके लिए बनाऊंगा और मैं आपको उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। दूसरी बात कि यहाँ पे जो एग्जाम के जो मार्क्स, यहाँ पे ध्यान दीजिए दोस्तों, ये एग्जाम के जो मार्क्स है, यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट को कंफ्यूजन होता था कि एग्जाम के मार्क्स फाइनल रिजल्ट में कंसीडर नहीं किए जाएंगे। ये सिर्फ और सिर्फ mock test है, ट्रायल टेस्ट के कह, कह सकते हैं आप उसको। यहाँ पे कितने क्वेश्चन दिए होंगे आपको, आपको थर्टी क्वेश्चंस लिखने हैं, थर्टी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, वो भी एमसीक्यू बेस्ड ऑप्शन वाले हो गए। उसका टाइम रहेगा थर्टी मिनट्स है, यानी हर एक ऑप्शन के लिए आपको एक मिनट मिल सकती है। दूसरी बात, इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग भी नहीं रखा जीटीयू ने। और ये एग्जाम कहाँ से देनी है, ये एग्जाम देने के लिए आपको कहीं पे भी जीटीयू आपकी कॉलेज में या भी कहीं पे भी जाने की जरूरत नहीं है। आप ये एग्जाम आपके मोबाइल से, आपके टैबलेट से, आपके लैपटॉप से ऑनलाइन दे सकते हैं। इसके लिए दूसरी चीज, आपको एक registration करना रहेगा, आपका स्टूडेंट अकाउंट बनाना पड़ेगा। उस स्टूडेंट अकाउंट कैसे बनाना है उस उसके लिए मैंने दूसरा एक वीडियो बनाया हुआ है, वो मैं आप वो ही वीडियो देखिए, आप वहां जाके आपको पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि स्टूडेंट अकाउंट कैसे बनाना है। दूसरी चीज, मैं सभी पेरेंट्स जो भी मेरे वीडियो देख रहे हैं उस सबको बताना चाहता हूँ, स्टूडेंट और पेरेंट्स, कि इस एग्जाम, ये mock test के लिए आपको किसी भी टाइप की फीस पे करने की जरूरत नहीं है। फिर से बोल रहा हूं मैं, ये mock test के लिए आपको किसी भी टाइप की फीस पे करने की जरूरत नहीं, आपको सिंपल registration करना है, आपका स्टूडेंट का अकाउंट बनाना है। अभी जीटीयू ने यहाँ पे देखिए फार्मेसी और डिग्री इंजीनियरिंग के लिए registration की डेट यहाँ पे डिक्लेयर कर दी है। इस डेट के बाद आप एग्जाम के लिए registration नहीं कर सकते। ये mock test है, ध्यान दीजिए, फाइनल एग्जाम की registration नहीं है। डिप्लोमा के लिए भी ऐसा सर्कुलर जारी करेंगे, ऐसी डेट जारी करेंगे, उसके लिए आपको मेरा जो ये चैनल है उसको आप सब्सक्राइब कर दीजिए और यहाँ पे जो बेल आइकॉन दिख, दिख रहा है वो बेल आइकॉन पर क्लिक कर दीजिए, तो मैं जब भी कोई नया वीडियो बनाऊंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और दोस्तों, ये जो मैं सर्कुलर के जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो मैं वीडियो पांच बार वेरीफाई करके चेक करके उसके बाद ही बना रहा हूँ। मैं भी एक इंजीनियरिंग कॉलेज में एक प्रोफेसर के जॉब कर रहा हूँ। दूसरी चीज, आपको कोई भी नया सर्कुलर आएगा तो आपको कैसे पता पता चलेगा कि सर हमें कैसी एग्जाम के रिलेटेड इन्फॉर्मेशन कैसे मिलेगी, तो उसके लिए आपको जीटीयू की जो ऑफिशियल वेबसाइट, मैं फिर से दोहरा रहा हूँ, जीटीयू की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, मैंने यहाँ पे लिंक दी हुई है, मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दी हुई है, वहां जाइए और ऑफिशियल अकाउंट में यहाँ पे जो सर्कुलर जो दिख रहा है उस सर्कुलर के अंदर जो नया सर्कुलर जारी करेगा उस सर्कुलर को आपको पढ़ना है और उसी सर्कुलर को आपको फॉलो करना है। और जो भी नई इंफॉर्मेशन, नई जो अपडेट्स आएगी वो यहाँ पे आपको मिल जाएगी। और हमें स्टूडेंट का अकाउंट कैसे बनाना है उसके लिए मेरा दूसरा वीडियो देखिए। उस दूसरे उस वीडियो में मैंने एक नया अकाउंट क्रिएट करके लाइव डेमो दिखाया हुआ है। जो स्टूडेंट्स आपका पासवर्ड भूल गए, फॉरगॉट हो गया, वो पासवर्ड फॉरगॉट करके भी मैंने उसमें दिखाया हुआ है। तो अभी जाइए और वहां जाके आपको आपका स्टूडेंट का अकाउंट बना दीजिए पहले, और उसके बाद registration करना है। आपको कोई भी डिफिकल्टी हो, कोई भी डाउट हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं हंड्रेड परसेंट आपको उसका आंसर देने का ट्राई करूंगा। Thank you very much.